Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। और इसको सबसे पहले मैं थोड़ा सा एनालिसिस करूंगा Tata Consumer Fund के बारे में। तो बहुत फास्ट ट्रैक मोड पे जानने की कोशिश करेंगे टाटा इंडिया कंज्यूमर फंड और इसके बाद में क्वेश्चन एंड आंसर को भी उठाएंगे। तो नेट असेट वैल्यू की बात करेंगे। एक्चुअली टाटा कंज्यूमर से रिलेटेड रेगुलर फंड एक के पास है, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट प्लान से रिलेटेड बात करूंगा और कुछ शॉर्ट में बात करेंगे रेगुलर प्लान से रिलेटेड, ठीक है। नेट एसेट वैल्यू की बात करेंगे, पैंतीस रुपए का है तो बहुत डिसेंट दिख रहा है यहाँ से। एक साल में देखिए चौदह परसेंट का सी ए जी आर, तीन साल में देखिए ट्वेंटी टू परसेंट का सी ए जी आर, पाँच साल में देखिए फिफ्टीन परसेंट का सी ए जी आर, मैक्सिमम देखेंगे तो seventeen point seven two percent का सी ए जी आर। तो रिटर्न डायरेक्ट प्लान के अंदर तो बहुत अच्छा बना के दिया है, पर जी हाँ, आप अगर देखिए चूंकि ये एक थीम बेस्ड कैटेगरी का Mutual Fund है और थीम हमेशा स्पेसिफिक टाइम पीरियड पे ही चलती है, तो अगर ये दो चार साल के लिए अगर ये Mutual Fund पॉज ले ले या आपको रिटर्न ना दे तो आप ये मान के चलना कि भाई इन्वेस्ट ही इस पर्पज से किया था क्योंकि मुझे वो थीम पसंद थी, क्योंकि थीम पर्टिकुलर टाइम पे एक पर्टिकुलर थीम ही चल सकती है। हालांकि वैल्यू रिसर्च ने इसको रेट बहुत कम किया हुआ है और सोनम उदासी साहब आपके पैसे को मैनेज करके चल रहे हैं और जिस तरीके की रेटिंग है तो उदासी वाली ही रेटिंग है, पर रिटर्न इन्होंने ठीक बना के दिया इन्वेस्टर्स को। पाँच साल में एक सौ पाँच परसेंट का रिटर्न आ गया और क्या चाहिए इन्वेस्टर्स को। रिस्क Mutual Fund के अंदर आपका वेरी हाई रहता है। टाटा इंडिया कंज्यूमर फंड के बारे में बात करेंगे, वो भी रेगुलर प्लान, रेगुलर प्लान को छोड़ करके डायरेक्ट प्लान से रिलेटेड पहले बात करते हैं। एक हज़ार छः सौ बयालीस करोड़ का असेट साइज है, पॉइंट एट टू परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। कई बार इन्वेस्टर सोचते हैं कि अरे एन एफ ओ आ रहा है, एन एफ ओ आ रहा है, लाओ पैसे लगा दो। मेरे भाई आपको हमेशा एन एफ ओ के अंदर इन्वेस्ट करने से बचना चाहिए। एन एफ ओ I P O की तरह नहीं होता है जो सेम डे पैसा डबल हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ पर ध्यान दो। Five point seven six percent का ये कैश होल्ड करके चल रहे हैं। Nifty India consumption total return index को ये बेंचमार्क की तरह फॉलो करते हैं। प्लान आपका ग्रोथ है, तीस दिन के अंदर निकलने की कोशिश करोगे तो पॉइंट टू फाइव परसेंट का आपसे एग्जिट लोड, लोड पड़ जाएगा। चलिए आप बात करते हैं इसी टाटा इंडिया कंज्यूमर के रेगुलर प्लान से रिलेटेड कि वहाँ किस तरीके का रिटर्न या वहाँ किस तरीके का सीन चल रहा है। हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए Tata India consumer fund regular plan से रिलेटेड मैंने कुछ रिसर्च करी और कुछ डेटा मेरे पास है यहाँ से, तो यहीं देखेंगे। देखिए कैटेगरी चूंकि ये theme category, theme based category के Mutual Funds होते हैं और कंजम्पशन फंड है इसकी कैटेगरी। पाँच दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को ये रेगुलर प्लान के तौर पर आया, ओपन एंड है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार है और मिनिमम टॉपअप एक हज़ार से कर सकते हो। टोटल असेट एक हज़ार छः सौ बयालीस करोड़ का है और ये किस कैटेगरी में है, रेगुलर प्लान से रिलेटेड रिलेटेड में बात कर रहा हूँ। टर्नओवर का जो है परसेंटेज कितना है, sixty point one five percent, ठीक है। एक्सपेंस रेशियो देखो आप कितना है, two point zero nine percent. तो रेगुलर प्लान में आप हमेशा याद रखना कि आप एक्सपेंस रेशियो को बहुत ज़्यादा पेमेंट करते हो और ये एक्सपेंस रेशियो शायद इस वजह से भी चार्ज किया जाता है क्योंकि ये आपके जिसने आपको ये Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर ने फंड बताया होता है तो उसका भी कमीशन आपसे जुड़ा होता है, ठीक है। तो इसका expense ratio two point zero nine two point zero nine percent का है। अगर आप इतना एक्सपेंस रेशियो इसको दे रहे हो तब आप कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको दिक्कत नहीं लग रही है, अगर आपको दिक्कत लग रही है तो डेफिनेटली इस प्लान को रेगुलर प्लान से स्विच करके आप डायरेक्ट प्लान पर आ जाओ, लेकिन इस केस में आपसे Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर आपसे नाराज हो जाएगा। इसके साथ साथ नेट एसेट वैल्यू देखो तीस अक्टूबर तक का कितना है, थर्टी वन, थर्टी वन रुपये, इकतीस रुपये का इसका एन ए वी चल रहा है। सी ए जी आर की बात करेंगे, सिंस इंसेप्शन देखो fifteen point nine one percent का सी ए जी आर आया है।
तो वो आपने देखा जो सी ए जी आर आया है कितना आया है, 15.91% का सी ए जी आर। और आप डायरेक्ट प्लान के अंदर देखो maximum C A G R since inception कितना आया है, 17.72% का सी ए जी आर आया है। तब आप, अब आपको डिसाइड करना है मेरे भाई कि आपको करना क्या है, इस फंड के अंदर रुकना है कि नहीं रुकना है, क्योंकि अदरवाइज मैं इस mutual fund के डायरेक्ट प्लान से रिलेटेड, तो डायरेक्ट प्लान में आप इसका एक्सपेंस रेशियो देखिए 0.82% का है। तो देखिए जब आप रेगुलर प्लान और डायरेक्ट प्लान के अंदर बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, पता है क्या डिफरेंस होता है कि रेगुलर प्लान आपसे हमेशा एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा चार्ज करेगा, हमेशा 99.99% केस में आपसे एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा चार्ज किया जाएगा। किस प्लान में? रेगुलर प्लान में। रिटर्न भी आपको रेगुलर प्लान में कम मिलेगा as compare to direct plan, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं कुछ क्वेश्चन और आंसर की। ये जितेंद्र कर के अंदर काफ़ी सारे डाउट्स हैं, फिर भी, फिर भी मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा, if we start investing in a mutual fund by reviewing its expense ratio and exit load conditions, if the company changes them in future for the same fund then will they also get change for their existing customer as well as और नॉट। देखिए ये डाउट तो मुझे बिल्कुल रेलिवेंट लगा और बहुत सही भी है। तो देखिए क्या होगा कि अगर आपका एक्सपेंस रेशियो चेंज होगा तो इस केस में आपका जो, भले ही आप पहले से उस फंड के अंदर थे तो आपका भी एक्सपेंस रेशियो के अंदर कंडीशंस बदल जाएंगी, ठीक है, क्योंकि एक्सपेंस रेशियो एक खर्चा होता है जो कि फंड मैनेजर आपसे चार्ज करता है। अब वो फंड किसी का भी हो, सबसे बराबर ही एक्सपेंस रेशियो लिया जाएगा, किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जितेंद्र का मैसेज है, sir your most suggested and valuable PGIM India mid cap fund is also giving very low return from the last one year, only 6.5%, please guide. देखिए आपने शायद मेरा वीडियो नहीं देखा, पीजीआईएम इंडिया के जो मिड कैप कैटेगरी का mutual, mutual fund है उसका मैंने एक वीडियो और बनाया था, जहां पर देखिए वहां पे मैंने बताया भी था कि भाई साहब अगर 9% से कम रिटर्न मिल रहा है तब आपको वहां विचार कर लेना चाहिए। तो ये तो 6.57% तक आ गया है अभी तक, तो चाहे एग्जिट कर लेते, चाहे प्रॉफिट छोड़ के, अ, कैपिटल, अ, चाहे आप प्रॉफिट छोड़ देते कैपिटल पूरी निकाल लेते, या कैपिटल छोड़ देते प्रॉफिट पूरा निकाल लेते, एज the case में भी जो भी आपको कंडीशन अच्छी लगे वो कीजिए। पर फिर भी ये पीजीआई इंडिया मिड कैप की बात करेंगे अभी भी, क्योंकि देखिए ये जो कंडीशन है प्रॉफिट छोड़ दो रिटर्न निकालो, ये जो कोई भी कंडीशन होती है ये उनके लिए है जो लोग केवल mutual fund के अंदर रिटर्न को देखते हैं। कई बार आपको रिटर्न को ना देख करके पूरे असेट मैनेजमेंट कंपनी की परफॉर्मेंस को देखना होता है, तो इसी वजह से अभी भी पीजीआई इंडिया मिड कैप अच्छा mutual fund है, खराब तो नहीं हुआ है, पर रिटर्न के मामले में mutual fund खराब हो चुका है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिफेंसिव चले गए हैं। जो ये पीजीआई इंडिया का मिड कैप है बहुत ज़्यादा डिफेंसिव चले गए हैं, और डिफेंसिव होने की वजह से जब ये स्टॉक मार्केट गिर रहा है तब ये mutual fund as compare to other mid caps ये कम गिरेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो देखिए यहाँ से आपने बताया हुआ है वासव सहगल एंड चंद्रमौली आला। चंद्रमौली आला तो मुझे दिखे नहीं, वासव सहगल, अंकित पांडे और संजीव शर्मा, ये तीन mutual funds दिखते हैं। अब ये कैसे मैं बता रहा हूँ यहाँ से कि चंद्र, आप सबसे पहले यहाँ पे ये लिखो कि आप कौन से, अ, किस ऐप को टारगेट कर रहे हो ये सब चीज़ें देखने के लिए। पहले तो आप उस ऐप को, अ, बताओ यहाँ पर लिख के, क्योंकि मैं भी देखूँ कि भाई चंद्रमौली आला कहाँ पे नज़र आ रहे हैं ये from last one year and also most quantity very low return, most very very low return तो नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि मैंने पिछली बार आपको उस पर भी थंबनेल वगैरह भी मैंने लगा दिए थे कि कौन से mutual fund किस तरीके का रिटर्न उन्होंने बना के दिया। देखिए यार, पाँच साल में 200 परसेंट का रिटर्न अगर कोई mutual fund बना दे रहा है ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो mutual fund बिल्कुल ऊपर ही चलता चला जाएगा। एटलीस्ट mutual fund को टाइम चाहिए होता है यार। असेट मैनेजमेंट कंपनी को भी सा, सांस लेने के लिए थोड़ा सा मौका चाहिए, बस वही सांस ले रहा है क्वांट असेट मैनेजमेंट कंपनी, ठीक है। अब आपको दिखाने के लिए चंद्रमौली आला तो मुझे कहीं दिखे नहीं, पर हाँ एक चीज़ मैं आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा प्रूफ रख देता हूँ, क्योंकि प्रूफ भी दिखाना होता है, ठीक है। और आप किस ऐप को फॉलो कर रहे हो ये वो यहाँ पे कमेंट बॉक्स में मारो जरा, मैं भी देखता हूँ कि क्या है। देखिए ये फैक्ट शीट है, फैक्ट शीट हर इंसान के पास असेट मैनेजमेंट कंपनी भेजती है। और ये देखिए इकतीस अक्टूबर की फैक्ट शीट है ये, इकतीस अक्टूबर की, जी हाँ ये देखो इकतीस अक्टूबर 2023 की, ठीक है। और यहाँ पर जो फंड मैनेजर हैं, आप बोल रहे हो तो चेंज हो रहे हैं, पर यहाँ पर किस फंड की बात कर रहा हूँ, क्वांट के फ्लेक्सी कैप की बात कर रहा हूँ। और फंड मैनेजर के नाम देखो यहाँ पे, संदीप, फंड मैनेजर्स के नाम देखिए, संदीप टंडन एंड संजीव शर्मा। क्वांट के स्मॉल कैप फंड के मैनेजर देखो, फंड मैनेजर देखो अंकित पांडे और संजीव शर्मा, वासव सहगल। तो देखिए मैंने आपको दो तो दिखा दिए, पूरी पूरी फैक्ट शीट दिखाना इतना तो टाइम नहीं, क्योंकि बाकी लोगों के कमेंट भी यहाँ पर लाइन अप हैं बिल्कुल। क्या लिखा हुआ है यहाँ पर आगे आपका कमेंट ये आया हुआ है पूरा लंबा चौड़ा चंद्रमौली, तो चंद्रमौली तो मुझे कहीं दिखे नहीं, एक बार आप कमेंट करो आप कहाँ से देख रहे हो ये, मैं भी देखूँ जरा क्या है। Quant funds which are giving low returns from last one year, Quant large cap fund, Quant large cap fund, जी हाँ क्वांट लार्ज कैप फंड ने अच्छा खासा रिटर्न नहीं दिया, पर अगर आप वहाँ पर जिन शेयर्स को इन्होंने टारगेट करके रखा हुआ है तो वो एक थोड़ा सा डिफेंसिव चले गए हैं और कुछ नहीं। क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, भाई इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में आप देखो सबसे तगड़ा रिटर्न, लॉन्ग टर्म में बात कर रहा हूँ, शॉर्ट टर्म में मैं किसी को देखता ही नहीं, लॉन्ग टर्म में आप हमेशा देखो क्योंकि लॉन्ग टर्म में ही परफॉर्मेंस कैसी रहेगी, क्योंकि एच डी एफ सी के जो असेट मैनेजमेंट कंपनी के जितने भी फंड्स हैं शॉर्ट टर्म में उन्होंने हर कैटेगरी में अच्छा रिटर्न डाल दिया इन्वेस्टर्स को, पर लॉन्ग टर्म में वो बीट नहीं कर पाते। तो वही चीज़ है ना कि किस तरीके का फंड है। क्वांट फ्लेक्सी कैप अभी मैंने आपको दिखाया कि कौन कौन से फंड मैनेजर हैं। Quant multi asset allocation fund, देखिए Quant multi asset allocation fund ने लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न बना के दिया है, शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा बीट नहीं कर पाए हैं। वो सिंपल सी बात है, स्टॉक मार्केट जैसे ही गिरेगा तो सबसे ज़्यादा क्वांट के फंड की ही पिटाई हो जाती है। They should also decrease their expense ratio. Of course, they should decrease their expense ratio, but as compared to HDFC के एसेट मैनेजमेंट कंपनी के एक्सपेंस रेशियो देख लो, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के एक्सपेंस रेशियो देख लो, तो उसके हिसाब से देखेंगे तो इनके यार फिर भी अभी भी मुझे लगता है कि जस्टिफाई है इनके expense ratio. It is impacting our decision to invest in Quant mutual fund. देखिए आपको क्वांट के बारे में आपको इतना गलत नहीं बोलना चाहिए, मैं बताता हूँ, मेरा कोई सगा वाला क्वांट है नहीं, पर मैं एक चीज़ आपसे बताना चाहूँगा कि सिंपल सी बात है, आपको क्वांट का फंड, आपको ये मानना पड़ेगा कि आपको क्वांट असेट मैनेजमेंट कंपनी पसंद नहीं है, ठीक, ये आप मानिए। पहली बात तो आप ये मानिए कि आपको क्वांट असेट मैनेजमेंट कंपनी पसंद नहीं है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जैसे मुझे कोई एक्स वाई जेड शेयर नहीं पसंद है, सामने वालों को वो चीज़ पसंद है, बस ये चीज़ है ना, आपको नहीं पसंद आप मत इन्वेस्ट करो, कोई दिक्कत नहीं यहाँ से। Please provide your guidance if we can trust and invest in Quant mutual. देखिए ये तो आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछना पड़ेगा कि आपको विश्वास करना है कि नहीं करना है। और वैसे भी किसी भी mutual fund हो, किसी भी शेयर मार्केट में हो, ये सबसे बेस्ट टाइम चल रहा है इन्वेस्ट करने का। तो किसी भी तरीके से कर साहब आप अपनी एसआईपी को बंद मत कीजिएगा, एसआईपी के साथ कंसिस्टेंसी मेंटेन करो, ठीक है।
ये बड़ा जेन्युइन कमेंट था। Small cap and mid cap index funds are giving very good returns more than twenty percent then why do we expect low returns from index fund actually क्या है कि जो लोग ज़्यादा ज़्यादा रिस्क लेते हैं तो उनके लिए स्मॉल कैप और मिड कैप का इंडेक्स फंड तो ठीक है, पर जो लोग रिस्क बिल्कुल नहीं लेना चाहते, उनके लिए लार्ज कैप कैटेगरी के इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि कई बार इन्वेस्टर होता है ना कि यार मेरा पैसा गिरना नहीं चाहिए, एक परसेंट नहीं गिरना चाहिए, रिटर्न भले ही कम मिल जाए तो उनके लिए लार्ज कैप कैटेगरी का इंडेक्स फंड बेस्ट है। और वैसे भी स्मॉल कैप और मिड कैप में मेरा खुद से मानना है कि इनके इंडेक्स फंड से अच्छा है कि इनके आप Mutual Funds में इन्वेस्ट करो, क्योंकि कई बार काफ़ी सारे Mutual Funds होते हैं, काफ़ी सारे छोड़ दो मैक्सिमम Mutual Funds हैं जो लोग इंडेक्स को भी बीट करा देते हैं। तो अगर आपको लार्ज कैप कैटेगरी के शेयर्स में या Mutual Fund में इन्वेस्ट करना है तो इससे अच्छा है कि आप एक इंडेक्स फंड पकड़ो, और अगर आप स्मॉल कैप और मिड कैप के इंडेक्स फंड को पकड़ रहे हो तो इससे अच्छा है कि एक प्रॉपर फंड को पकड़ो, वो आपको अच्छा रिटर्न देगा। तो वही चीज़ है ना, जिनको रिस्क कम लेना, रिस्क वाला थोड़ा सीन है कर जी, ठीक है। प्रणव पटेल का मैसेज है, वैल्यू एडिशन कंटेंट लेकर के आओ, क्या करूं मैं यहाँ पर वैल्यू एडिशन कंटेंट के लिए, आप यहाँ पर राय दो, बिल्कुल लिखो क्या वैल्यू एडिशन आपको कंटेंट चाहिए। ये रावत थर्टीन हंड्रेड का मैसेज है, लॉन्ग टर्म के लिए कौन सा फंड सही रहेगा, ये तो आपको आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछना पड़ेगा, मेरे से पूछेंगे। इससे पहले मैं तो सिर्फ एक चीज़ कहूँगा, CKD stock market news channel पर मैंने कोई भी चीज़ ऐसे नहीं डाली हुई है, प्रॉपर मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, मल्टीबैगर Mutual Funds के नाम से प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, जितने भी वीडियो हैं गो थ्रू कर जाओ, आपको खुद पता चल जाएगा कि कौन सा फंड अच्छा है कौन सा फंड खराब है। और सबसे अच्छी चीज़ जानने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए क्या करना है, किसी भी Mutual Fund को सेलेक्ट करो और 100 250 रुपए की ही एसआईपी से स्टार्ट करो, और जैसे जैसे आपको रिटर्न मिलता जाए, जैसे जैसे आपके अंदर ट्रस्ट बढ़ेगा, वैसे वैसे आप इन्वेस्टमेंट करो आगे। सैंडी जी का मैसेज है, एज 45 के नीचे है तो फ्लेक्सी कैप से बेटर मल्टी कैप है। बात तो सही है यार, फ्लेक्सी कैप से बेटर मल्टी कैप है। एक्चुअली बेटर मत बोलो यहाँ पर, ये बोलो कि फ्लेक्सी कैप अलग है और मल्टी कैप अलग है। मल्टी कैप में तीन तीन कैटेगरी के फंड्स का कॉम्बो है और फ्लेक्सी कैप में कॉम्बो तो फंड मैनेजर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से बनाएगा, पर फंड मैनेजर ज़्यादा ही प्रोटेक्टिव हो जाता है तो इस वजह से वो मैक्सिमम शेयर्स ना लार्ज कैप कैटेगरी के रख लेता है। तो जो लोग बहुत कम रिस्क लेना चाहते हैं उनके लिए फ्लेक्सी कैप है, जो लोग जिनका एज 45 साल से नीचे है तो वो मल्टी कैप कैटेगरी के Mutual Funds में चले जाएं। अब वो उनका ये कहना है कि flexi cap, mid cap, small cap या large cap, mid cap, small cap से अच्छा है कि एक मल्टी कैप कैटेगरी का Mutual Fund ले लें। तो क्या ये ये इस तरीके से बना लें? देखिए मल्टी कैप कैटेगरी का अगर आप एक पोर्टफोलियो बना रहे हो तो सिंपल सी बात है, आपके पास एक Mutual Fund है जहां पर तीन कैटेगरी के शेयर्स लगे हुए हैं। अगर असेट मैनेजमेंट कंपनी का जो फंड मैनेजर है अगर उसका राय या उसकी प्रोबेबिलिटी गड़बड़ हो गई तो आप फिर कहीं के नहीं रहे, क्योंकि आप एक ही नाव में सवार थे। ठीक, वहीं जब फ्लेक्सी कैप, मल्टी कैप और स्मॉल कैप कैटेगरी के जब आप अलग अलग Mutual Fund से लोगे तो हो सकता है कि आपका फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का जहां फंड पड़ा हुआ है उसके फंड मैनेजर की स्ट्रेटेजी खराब हो जाए, पर पॉसिबिलिटी ये भी है कि एसेट मैनेजमेंट कंपनी जो आपके पास मिड कैप है वो अच्छा रिटर्न दे जाए। तो दोनों ही अलग चीज़ें हैं। अगर आप बिल्कुल डंके की चोट पर जाना चाहते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा रिस्क लेना है, कोई बात नहीं, मल्टी कैप कैटेगरी का सिंपल एक mutual fund ले लो। फिर रिस्क लेना ही था तो मल्टी कैप क्यों लेना, फिर सीधा सीधा स्मॉल कैप पकड़ो, है कि नहीं। पर फिर भी चूंकि आपको चाहिए लार्ज, मिड और स्मॉल कैप का एक कॉम्बो, तो एक मल्टी कैप रख सकते हो, पर थोड़ा सा और पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करके चलो, क्योंकि जितना देखिए लाइफ में क्या है ना, करोड़पति बनना है तो ये जर्नी आसान नहीं है, और ना ही जर्नी ये दो चार महीने में या दो चार साल में ख़त्म होने वाली है। इस जर्नी में आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है और एक कछुए वाली चाल ही चलना। देखिए अगर आप महीने पे पचास हज़ार या एक लाख रुपए कमाते हो तो सबसे पहले प्रॉपर खर्चा करो, जितना खर्चे के बाद चाहे एक हज़ार रुपये बचे चाहे उसके बाद पाँच सौ रुपये बचे, उसको इन्वेस्ट करने के लिए लेकर के आओ। क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आपने पता लगा पहले महीने बीस हज़ार रुपये डाल दिए, दूसरे महीने में साठ हज़ार रुपये डाल दिए, आज खाना नहीं खाया, ठीक, उसके बाद किसी तरीके से चार पाँच साल में आप करोड़पति हो रहे हो, ऐसा कभी नहीं होगा। एक लॉन्ग टर्म जर्नी है, लॉन्ग टर्म है और कंसिस्टेंसी के साथ आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जिनका शॉर्ट टर्म में बन गया उनका किस्मत अच्छा था मेरे भाई, है ना। आप अपने केस में ना वर्स्ट के सिनेरियो लेकर के चलो, जर्नी बहुत बड़ी है, तो कृपया थोड़ा सा mutual fund को डाइवर्सिफाई करो। इसके साथ साथ एक बढ़िया से फंड मैनेजर से मिलो या फाइनेंशियल एडवाइजर से मिलो जो थोड़ा सा आपको गाइड करे mutual fund के लिए, ठीक है। और इसके बाद में कंसिस्ट पाँच सौ ही रुपये से स्टार्ट करो और एक लॉन्ग टर्म के लिए दस से पंद्रह साल तक की जर्नी को लेकर के जाओ, ठीक। वो धीरे धीरे लेकर के जाओ, छोटा पैसा है कोई दिक्कत नहीं, चलते रहो, तब आपकी वो कंसिस्टेंसी पूरी होगी। कछुए की चाल से चलेंगे स्टॉक मार्केट में करोड़पति तो गारंटी है कि बन ही जाएंगे, लेकिन अगर आप खरगोश की चाल से चलेंगे तो पॉसिबिलिटी ये है कि हो सकता है कि आने वाले समय में आपको पैसे की जरूरत हो गई तो जितनी ही रफ्तार से पैसा डाला था उतनी ही रफ्तार से पैसे को मार्केट से खींच लिया। ये देखिए थ्री जीरो सेवन थ्री का मैसेज है, please review my portfolio and suggest any changes. Suggest तो क्या ही करें, और आपके पोर्टफोलियो को तो मैं रिव्यू नहीं करूंगा क्योंकि देखिए मुझे आपके बारे में कुछ भी नहीं पता। क्योंकि देखिए mutual fund का जब भी पोर्टफोलियो करवाओ ना, किसी फाइनेंशियल एडवाइजर से ही पूछना चाहिए, क्योंकि वो चीज़ें आपसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है। और इस चीज़ को आप इतना आसान मत लो, शेयर मार्केट इतना आसान है नहीं शेयर मार्केट, और ना ही फाइनेंशियल, ना ही पैसे को मैनेज करना इतना आसान है। अगर इतना आसान होता तो इंडिया के अंदर अगर कॉमर्स के क्षेत्र में माने तो चार्टर्ड अकाउंटेंट सबसे टफ एग्जाम ना होता, या सी एफ ए के जो तीन लेवल हैं सबसे टफ एग्जाम ना होता। तो इस चीज़ को सोच के चलिए थोड़ा सा, बिल्कुल आसान नहीं है कॉमर्स जितना आज के जनरेशन के लोग ले रहे हैं। फिर भी मैं एक चीज़ रिव्यू कर देता हूँ यहाँ से इन mutual funds का। तो पराग पारिख फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का mutual fund बेहतरीन है, एच डी एफ सी का मिड कैप अपॉर्चुनिटीज़ फंड सबसे बेहतरीन है, क्वांट का मिड कैप फंड ये भी अच्छा mutual fund है, क्वांट का स्मॉल कैप फंड ये भी बेहतरीन mutual fund है, निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप फंड भी बहुत बेहतरीन फंड है। इन सबसे अच्छा रिटर्न आपको देखना निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप दे रहा होगा अगर आप पिछले एक दो साल से इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये सभी mutual fund आपके सामने, आपके साथ में जो है ना, पाँच के पांचों बेहतरीन है, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, यहाँ से देखिए सभी इन्वेस्टर्स की समस्याओं का समाधान होते हुए देखने को मिल रहा है। अगर आपके अंदर कोई डाउट है तो डाउट को सॉल्व करता हूं मैं हर रोज़ रात को साढ़े आठ बजे, तो कृपया करके अपना कमेंट यहां पर पोस्ट कर दीजिए, क्योंकि कोशिश करूंगा कि आपका भी कमेंट शामिल किया जा सके। थोड़ा सा लेट होता है कोई दिक्कत नहीं, पर विद इन वन मंथ आपकी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।